और सरकार अगर 20 लाख करोड़ का पैकेज दी है अगर देश की जनता के समक्ष में, तो सरकार ये क्लियर करे कि ये हमारा पैकेज है, देश की जनता को देंगे। और 20 लाख करोड़ के अगर हिसाब से पैकेज है तो प्रत्येक 130 करोड़ लोगों को 6-6 लाख रुपए खाता में जाना चाहिए, वो कहाँ है? आप देखे हो कि मंगल पांडे जी ने अपने प्रधान सचिव को हटाया। हटाने का कारण बस ये रहा कि मंगल पांडे जी 80 करोड़ परिवार और 14 करोड़ परिवार को जांच कर दिए। हाँ, जबकि रिजल्ट ये है कि बिहार की आबादी 14 करोड़ है और वो 14 करोड़ परिवार का वो जांच करा दिए। अगर ऑन ग्राउंड अगर पहुंचते तो हमें नहीं लगता किसी एक लोग का स्क्रीनिंग तक किया गया होगा बिहार में। इनके प्रति अब जनता सड़क पर संघर्ष करने के लिए तैयार है। और मैं आपको बता दूं कि बिहार विधानसभा चुनाव का नतीजा क्या होगा ये मैं अभी आपको नहीं बता सकता, क्योंकि वो चुनाव का वक्त होगा, वो चुनाव का समय होगा। लेकिन वर्तमान की जो परिस्थिति है, हमें तो ये डर है कि कहीं इन नेताओं को घर से निकलना ना मुश्किल हो जाए, क्योंकि बिहार की जनता काफ़ी आक्रोशित है। और बूथ पे जो वोट डालने के लिए जो जब जाएंगे जनता, तो हमें लगता है कि जनता तो बूथ पे वोट डालने के लिए जाएगा, लेकिन जदयू और भाजपा के लोग जनता के सामने वोट मांगने की हैसियत से तो नहीं पहुंच सकते हैं।
नमस्कार, मैं हूं योगेश चक्रवर्ती और आप देख रहे हैं Rad Network. कोरोना की कहर से पूरी दुनिया कराह रही है और इसका सबसे ज़्यादा मार अगर किसी पे पड़ा है तो वो हैं गरीब और मजदूर, जिन्हें दर दर की ठोकरें खानी पड़ रही है। और बात करें बिहार की तो बिहार में इसको लेकर सियासत भी गरमाई हुई है, आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है। और इसी मसले पर हम बात करेंगे rjd के छात्र विंग के प्रदेश अध्यक्ष akash yadav से, जो इस वक्त हमारे साथ हैं। तो शुरू करते हैं बातचीत का सिलसिला। आकाश जी, Rad Network में आपका बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
आकाश जी, जैसे जिस तरह से आप लोग का बॉर्डर के इलाके में आप खुद तेज प्रताप जी के आवास पे लालू की रसोई चला रहे हैं, लेकिन इसको लेकर के जिस तरह से बिहार के डिप्टी सीएम sushil kumar modi जी ने कमेंट किया है कि आप लोग घड़ियाले आंसू जो है साठ दिन के बाद बहा रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे आप इस मसले पर?
सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जिस वक्त से इस विश्व महामारी coronavirus का प्रकोप भारत देश में आया और बिहार में आया, तो हमें लगता है कि सबसे पहले अगर किसी दल ने और किसी नेता ने अगर इसके जागरूकता और सतर्कता के लिए अगर आवाज़ उठाया होगा तो उसका नाम श्री tej pratap yadav भैया है और उस पार्टी का नाम rashtriya janata dal है।
बिहार सरकार के जो वर्तमान के डिप्टी सीएम है sushil kumar modi जी, हमें बहुत बेहद शर्म आता है कि ऐसे व्यक्ति बिहार के डिप्टी सीएम हैं जिनके आज तक किसी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में और किसी भी बयान में बिहार की विकास, गरीब समाज का विकास का बात और गरीब को कैसे मदद पहुंचाया जाए उसका बात नहीं आकर सिर्फ और सिर्फ लालू फैमिली का ही बात आता है। coronavirus जिस दिन से हमारे बिहार में पैर पसारने का काम शुरू किया, उस दिन से लगातार rashtriya janata dal के तमाम कार्यकर्तागण tej pratap yadav भैया और tejashwi yadav भैया के नेतृत्व में लालू की रसोई हम लोग चलाने का काम कर रहे हैं, जो कि लगातार अभी तक चल रहा है और आगे भी चलता चला जाएगा और लोगों की सेवा पहुंचाने का हम लोग काम कर रहे हैं। लेकिन deputy CM sushil kumar modi ji का जो बयान आया है, वो बयान कहीं ना कहीं पूर्ण रूप से बिहार के हित में नहीं है और कहीं ना कहीं एक गंदी राजनीति का ये एक सिंबल है। और हमें नहीं लगता है कि sushil kumar modi जी को इस वक्त में लालू एंड फैमिली के बारे में सोचना चाहिए। sushil kumar modi जी को इस वक्त में बिहार के जितने pravasi majdur हैं उनके बारे में सोचना चाहिए, coronavirus के बारे में सोचना चाहिए, coronavirus को कैसे रोका जाए उसके विषय में सोचना चाहिए। जो मध्यम वर्ग के जो बिजनेसमैन, व्यापारी लोग जो मर रहे हैं, आर्थिक मंदी के दौर से गुजर रहे हैं, उनके बारे में सोचना चाहिए। लेकिन भारतीय जनता पार्टी की राजनीति शुरू होती है लालू प्रसाद यादव जी के फैमिली की बुराई कर कर, और वो इसी चीज़ में करते करते एक दिन वो लोग समाप्त हो जाएंगे।
आकाश जी, ये बताइए कि जिस तरह से quarantine center से लगातार खबरें आ रही है, कुव्यवस्था की खबरें आ रही है, अच्छा खान पान नहीं वहाँ मिल रहा है किसी को, जैसा कि तेजस्वी जी ने कई वीडियो शेयर किया, किसी को सिर्फ चावल परोस दिया जा रहा है, किसी को चूड़ा नमक परोस दिया जा रहा है, लेकिन मुख्यमंत्री जो हैं उसका वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए निरीक्षण कर रहे हैं। क्या ये संभव है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए quarantine center का निरीक्षण किया जाए?
देखिए, वर्तमान की जो बिहार में सरकार है, ये सरकार फेसबुक वाली सरकार है, ये सरकार कंप्यूटर वाली सरकार है, ये सरकार को जनता से कोई मतलब नहीं है। बिहार के तमाम क्वारंटाइन सेंटरों की तो बात आप छोड़ दीजिए, वहाँ तो जानवरों से बद से बदतर हालात वहाँ के pravasi majdoor के साथ इस सरकार काम कर रही है, व्यवहार कर रही है। जिस वक्त से coronavirus को लेकर हमारे बिहारी लोगों को भारत के अलग-अलग प्रांतों में जब वो लोग प्रताड़ित किए जा रहे थे, जब वो लोग का शोषण किया जा रहा था वहाँ के सरकार के द्वारा, भाजपा के सरकार के द्वारा, उस वक्त हमारे nitish kumar जी सोए हुए थे। उस वक्त deputy CM sushil kumar modi और nitish kumar जी ने सरेंडर कर दिया कि हाँ, हम लोग के पास बस नहीं है, हम लोग असमर्थ हैं। आप इसमें सिंपल समझ लीजिए कि जो सरकार लोगों तक चार रुपए का मास्क नहीं पहुंचा पाया, जो जो सरकार अपने लोगों को वापस घर नहीं बुला पाया, आप उससे उम्मीद नहीं कर सकते हैं कि वो लोग quarantine center में अपने लोगों को, बिहार के लोगों को सेवा पहुंचा सके। मधुबनी के quarantine center में rashtriya janata dal के कार्यकर्ताओं के द्वारा टेबल, कुर्सी और बिजली की व्यवस्था कराया गया। अभी कुछ दिन पहले वीडियो आया कि quarantine center में लोग मारपीट कर रहे हैं, भगदड़ का माहौल बना हुआ है। तो सरकार गरीबों को मारना चाहती है, गरीबों का शोषण करना चाहती है और अमीरों का राज लाना चाहती है, सामंतवादियों का राज लाना चाहती है इस coronavirus के माध्यम से।
जी जी जी। अभी कल ही tejashwi yadav ने एक वीडियो शेयर किया था कि आप लोग का जो बॉर्डर पे कैमूर के इलाके में जो बॉर्डर पे भोजनालय है rashtriya janata dal का, उसको प्रशासन जो है बंद कराने गया रात के अंधेरे में और तीन तीन बार जा कर के फिर पोस्टर को खोल दिया गया। फिर बाद में tej pratap yadav जी ने भी उस वीडियो को शेयर करके मतलब कहा कि ये सरकार किस तरह की राजनीति कर रही है। तो क्या लगता है कि ये सरकार जो है वो tejashwi yadav, तेज प्रताप की पब्लिसिटी से, लोकप्रियता से डर गई है?
देखिए, सबसे पहले तो आप एक चीज़ को समझ लीजिए, बिहार सरकार के मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री जो सत्ता में हैं, इन लोगों ने अभी तक ना तो किसी जगह का निरीक्षण किया, ना तो किसी जगह पे लोगों के दर्द को सुनने का काम किया। हमारे नेता आदरणीय श्री tej pratap yadav भैया और tejashwi yadav भैया और गरीबों के मसीहा परम आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी के नाम पे बिहार, झारखंड समेत अन्य राज्यों में लगातार लालू की रसोई चलाया जा रहा है और कहीं पे भी कोई तरह का दिक्कत नहीं, क्योंकि सेवा भाव से चलाया जा रहा है। कल tej pratap yadav भैया पटना की जीरो माइल में अपनी पहचान को छुपाकर पीपी किट के साथ सुरक्षा किट लगाकर वो pravasi majdur ओं के बीच में पहुंचते हैं और लोगों की सेवा करते हैं और लोगों तक आहार और सुरक्षा किट का वितरण करते हैं। nitish kumar की सरकार कभी भी बैनर तले लोगों की सेवा करने का काम नहीं किया। nitish kumar के जो पार्टी के लोग हैं वो गाड़ी में बोर्ड लगाकर दारू बेचते हैं। nitish kumar के दल के लोग जो हैं वो अपना झंडा और बैनर ला के हथियार का तस्करी करते हैं। तो जो सरकार बैनर पोस्टर का इस्तेमाल लोगों में खौफ देने के लिए करे, जो सरकार बैनर पोस्टर का इस्तेमाल दारू बेचने में करे, जो सरकार बैनर पोस्टर का उपयोग लोगों की हत्या करवाने में करे, उस सरकार से कभी आप उम्मीद रख ही नहीं सकते हैं कि किसी बैनर पोस्टर के तले वो किसी गरीबों को खाना दे, भूखों को अन्न देने का काम करे। तो लालू की रसोई का जो बैनर कवारा गया जो प्रशासन के द्वारा, वो पूर्ण रूप से ये सरकार बेचैन हो गई, ये सरकार बौखला गई कि कैसे rashtriya janata dal गरीबों को खाना खिला रहा है। बल्कि उस जगह पे अगर इनका भी फोटो लगाकर गरीबों को खाना दिया जाए तो हम लोग उसके लिए भी तैयार हैं। लेकिन लाख ये लोग हम लोगों को परेशान करें प्रशासन के माध्यम से, हम लोग रुकने वाले नहीं हैं। आप हाल के दिनों में देखिए जिस प्रकार लॉकडाउन किया गया पटना के अंदर में लॉकडाउन में सारे जनता प्रताड़ित किए गए, पुलिस के द्वारा पीटा गया, लाठियों से पीटा गया, फाइन तक वसूला गया। लोग के पास कमाने का स्रोत नहीं है, लोग यहाँ फाइन भरने का काम किया गया। nitish kumar जी के समक्ष लोगों ने अपने सारे मांगों को रखा, लोग कहराते रहे, लेकिन nitish kumar जी एक बार भी नहीं सुने। एकमात्र दल rashtriya janata dal ही है, वो दल रहा बिहार में जो विपक्ष में रहने के बावजूद अपने तमाम बिहारियों के साथ खड़ा है और देश के लोगों के साथ खड़ा है।
जी जी जी। आकाश जी, जिस तरह से आपने लॉकडाउन की बात की, लॉकडाउन जब पटना में दो मरीज कोरोना के पाए गए थे तो पूरा पटना सील हो गया था, कहीं लोग नहीं दिखते थे, एक खौफ का माहौल था। आज बिहार में बहुत सारे मामले सामने आ रहे हैं, सौ, डेढ़ सौ, दो दो सौ तक मामले सामने आए हैं, मतलब एक सौ अस्सी पचासी तक मामले सामने आए हैं। और अब लॉकडाउन में ढिलाई दे दी गई है और कहा जा रहा है कि आने वाले दिनों में और ढील दी जाएगी। आपको नहीं लगता कि मतलब कोरोना को ये सरकार न्योता दे रही है एक तरह से?
देखिए, सबसे पहले मैं आपको स्पष्ट कर दूं कि सरकार, जो बिहार सरकार और केंद्र सरकार, इन लोगों ने एक बेहतरीन पहल को, लॉकडाउन अगर सॉल्यूशन था coronavirus का, तो आप चौदह दिन के लिए पूरे देश में कर्फ्यू लगा देते, देश के जनता घर में रहता। इन लोगों ने एक बेहतरीन पहल को एक मिसमैनेज तरीके से बिना प्लानिंग के करने का काम किया। सरकार से हम ये सवाल करना चाहते हैं, आप देखे हो कि मंगल पांडे जी ने अपने प्रधान सचिव को हटाया। हटाने का कारण बस ये रहा कि मंगल पांडे जी 80 करोड़ परिवार और 14 करोड़ परिवार को जांच कर दिए। हाँ, जबकि रिजल्ट ये है कि बिहार की आबादी 14 करोड़ है और वो 14 करोड़ परिवार का वो जांच करा दिए। अगर ऑन ग्राउंड अगर पहुंचते तो हमें नहीं लगता किसी एक लोग का स्क्रीनिंग तक किया गया होगा बिहार में। आप अगर pravasi majdur को आते हुए देखिएगा तो एक एक ट्रक में डेढ़ सौ लोगों को भर के लाया जा रहा है और किराया वसूला जा रहा है। तो सरकार यहाँ पे पूर्ण रूप से जो लॉकडाउन का जो प्रक्रिया है, सरकार कंफ्यूज्ड है। सरकार को बिल्कुल भी कोई किसी तरीके का जानकारी ही नहीं है कि क्या हो रहा है। और ये जो आप देख रहे हैं ये आंकड़ा, ये आंकड़ा कहीं ना कहीं हमें लगता है, और ये लॉकडाउन का जो पूरा प्रक्रिया है सरकार का, ये बिहार में कोरोना घोटाला का nitish kumar का उजागर होगा। आप बताइए कि लॉकडाउन जब किया गया सरकार के द्वारा, पहला दिन चौदह दिन का किया गया, तीन दिन का किया गया, बढ़ाते बढ़ाते चला गया। क्या ये लॉकडाउन से में जो आप लोग को बाहर घूमने का जो मौका दे रहे हैं, या फिर लॉकडाउन आप खोल रहे हैं और आप जो आंकड़ा बता रहे हैं कि सोलह सौ पेशेंट हो गए, दस हज़ार पेशेंट हो गए, इतना पेशेंट ठीक हो गए, तो पेशेंट जो ठीक हुए हैं उनका जो इलाज है उसको आपने अभी तक घर घर तक पहुंचाया या नहीं पहुंचाया? आपने डोर टू डोर स्क्रीनिंग किया या नहीं किया? आपने लोगों तक coronavirus को लेके व्यवस्था किया कि नहीं किया? आपने हर घर तक राशन पहुंचाया कि नहीं पहुंचाया? मैं आपके मीडिया के माध्यम से, मैं केंद्र सरकार और राज्य सरकार से मैं चुनौती देता हूँ कि उनके जितने भी प्रवक्ता हैं और जो नरेंद्र मोदी जी देश के माननीय प्रधानमंत्री हैं, जो आकर मन की बात करते हैं, उनका तो एक जो चेला है अमित शाह जी, जो कि माननीय गृह मंत्री हैं, वो तो मीडिया में आने से रहे, वो तो मीडिया में अब आते नहीं हैं, वो फुल्ली क्वारंटाइन है। वो एक बार भी सरकार ने अपने जन सेवा नीति के बारे में देश की जनता को बताने का काम नहीं किया। सरकार ने सिर्फ और सिर्फ लोगों को भ्रमित किया है, लोगों को बेवकूफ़ बनाया है और कुछ नहीं किया। आप राशन की बात कीजिए, राशन कार्ड बन रहा है, राशन कार्ड मिल रहा है, राशन कार्ड पहुंच रहा है, कितने लोगों तक बात पहुंचा? 20 लाख करोड़ रुपए नरेंद्र मोदी जी पैकेज दिए हैं कि लोन दिए हैं, ये भी अभी तक देश में क्लियर नहीं है। डोर टू डोर अभी तक एक भी परसेंट का कोरोना को लेकर कोई इलाज का काम नहीं किया गया। पीएमसीएच है, एनएमसीएच है, रिम्स है, एम्स है, जितना भी अस्पताल है, किसी भी अस्पताल में आप अगर चले जाइएगा तो आपको असलियत दिख जाएगा कि कोरोना को लेकर सरकार कितनी सजग है। सरकार कोरोना को लेकर सजग सिर्फ और सिर्फ कागज़ पे है और सिर्फ और सिर्फ कुछ बिकाऊ मीडिया वाले जो हैं, जिनको गोदी मीडिया कहा जाता है, उनके समक्ष है। इसके अलावा सरकार के लिए coronavirus कहीं नहीं है। सरकार बेफिक्र है, निश्चिंत है और कोई दिक्कत नहीं है। coronavirus में बिहार में हत्याएँ लगातार हो रही है, सरकार कहाँ है? हमारे मध्यम वर्ग के बिजनेसमैन जो जिनका किराएदार है, जो रेंटर है, वो लोग रो रहा है। नरेंद्र मोदी जी ने कहा कि ईएमआई माफ़ होगा बैंक का, एक ईएमआई माफ़ वाले लोगों को थोड़ा खड़ा करवाइए लाइन पे कि किसका माफ़ हुआ। पाँच सौ रुपये का लालच दिया गया देश की जनता को। देश की जनता को बीस लाख करोड़ का झूठा सपना दिया गया। ये झूठों झूठ की टोली की सरकार है। ये कोई मोदी सरकार और कोई छप्पन इंचों वाले की सरकार नहीं है। ये झूठ का जो गिरोह चल रहा है, ये गिरोह का सरकार है। इन झूठों का गिरोह का एक ब्रांच यहाँ पे sushil kumar modi जी और nitish kumar जी चला रहे हैं, जो लोगों को दिन रात बेइज्जत और दिन रात लाठी खिलवाना, दिन रात बेवकूफ़ बनाना और दिन रात सिर्फ और सिर्फ लड़ाई लगवाना। रेंट कहा गया कि माफ़ हो जाएगा, कहा गया ना मोदी जी के द्वारा कि रेंट माफ़ हो जाएगा, तीन महीना का रेंट माफ़ हो जाएगा, स्कूल फीस माफ़ होगा। स्कूल वालों पे फाइन काटा जा रहा है, स्कूल के बच्चों से पैसा लिया जा रहा है, दुकानदार दुकान खोल रहा है, मकान मालिक रेंट मांग रहा है। अब दुकानदार मालिक और किराएदार लड़ाई करते रहे, ये सरकार चाहती है। और सरकार अगर 20 लाख करोड़ का पैकेज दी है अगर देश की जनता के समक्ष में, तो सरकार ये क्लियर करे कि ये हमारा पैकेज है, देश की जनता को देंगे। और 20 लाख करोड़ के अगर हिसाब से पैकेज है तो प्रत्येक 130 करोड़ लोगों को छः छः लाख रुपए खाता में जाना चाहिए। वो कहाँ है? 20 लाख करोड़ का विवरण क्या है वो किसी को नहीं पता। सरकार बेवकूफ़ बना रही है। coronavirus का एक हवा बनाकर लोगों के माइंड में एक डर पैदा कर कर प्रशासन का खौफ। आज आप सड़क पर निकलिए, लोग पुलिस बीमारी से कम डर रहे हैं, पुलिस के लाठी से ज़्यादा डर रहे हैं। ये सरकार है।
आकाश जी, एक चीज़ बताइए कि जिस तरह से अभी चंद महीने के बाद बिहार में विधानसभा के चुनाव होने हैं और जिस तरह से pravasi majdur करोड़ों की संख्या में, लाखों की बात मैं नहीं करता, जैसे मुझे जानकारी है कि तकरीबन चार करोड़ pravasi majdur जो बिहार के हैं वो वापस आए हैं किसी न किसी रूप में या आ रहे हैं, उनकी मोटा मोटी जो संख्या है चार करोड़ हो जाएगी। जिस तरह से आप कह रहे हैं कि मतलब जो ये सरकार है pravasi majdoor के साथ दोयम दर्जे का व्यवहार कर रही है, सड़कों पे ये दिख रहा है कि कोई पैदल चल रहा है, कोई जानवर की तरह ट्रक में अटा पड़ा है, तो क्या इसका फ़ायदा rjd को चुनाव में मिलेगा?
देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको एक चीज़ स्पष्ट कर दूं कि rashtriya janata dal कभी भी गंदी राजनीति नहीं करता। हम लोग भारतीय जनता पार्टी वाले लोग नहीं हैं कि कटवा के आग लगवा कर अपनी राजनीति रोटी सेकें। हम लोग विचारधारा की राजनीति करते हैं। हम लोग दलित, वंचित, अल्पसंख्यक समाज के शोषण के खिलाफ संघर्ष करने का काम करते हैं। बिहार में pravasi majdoor के साथ जो चार करोड़ आपने संख्या बताया, हम बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे आपको कि आपने एक सही आंकड़ा, एक मीडिया पर्सन होने के नाते आपने बताया, वरना बाकी मीडिया वाले जो हैं वो हो सके अगर उनको मौका दिया जाए, अगर ज़्यादा नोट फेंका जाए तो वो लोग चार हज़ार ही बता दें, जो कंडीशन है। pravasi majdoor के साथ जो सरकार ने बर्ताव किया, वर्तमान के समय में हम लोगों को सिर्फ उनका कष्ट दिख रहा है, हम लोगों को सिर्फ उनका दुख दिख रहा है, उनसे राजनीतिक फ़ायदा नहीं दिख रहा है। आज आप देखिए, sushil kumar modi जी ने दो दिन पहले बयान दिया कि बिहार में चुनाव डिजिटल होगा। डिजिटल किसके पास है? मोबाइल कौन चला रहा है? इंटरनेट कौन भरा रहा है मोबाइल में? फेसबुक कौन चला रहा है? ट्विटर कौन चला रहा है? जिसके पास मोबाइल रखने का, मोबाइल चार्ज करने का और मोबाइल रिचार्ज करने का पैसा है। ये जो बेचारे जो ट्रक में लद कर आ रहे हैं, इनके पास दो वक्त का खाना खाने का पैसा नहीं है। ये जो सरकार है भारतीय जनता पार्टी, हमारे नेता आदरणीय श्री लालू प्रसाद यादव जी ने दो हज़ार चौदह के परिणाम में देश को आगाह किया था कि देश बहुत गलत हाथों में है, देश आपातकाल स्थिति में जाएगा, देश बर्बाद हो जाएगा। नरेंद्र मोदी जी का दो हज़ार चौदह से लेकर वर्तमान दो हज़ार बीस में एक भी नीति आप बता दीजिए, एक भी पॉलिसी आप बता दीजिए जिससे कि गरीबों को मदद मिला हो। ये सरकार अपने अंतिम चरण में है कि कैसे गरीबों को मार दो। अगर इनको लाइसेंस दे दिया जाए, अगर इनको मौका दे दिया जाए, अभी तो इन लोग को सर जनता ने समर्थन दिया, तो जनता ने समर्थन दिया तो अब देख लीजिए लोग ट्रक में आ रहे हैं, लोग दिल्ली से पैदल चल कर आ रहे हैं। बिहार में उनचालीस सांसद हैं भारतीय जनता पार्टी के, और बिहार के चार करोड़ लोगों का अगर मिलाया जाए उनचालीस लोगों का वोट, तो चालीस करोड़ से कम, मतलब चार करोड़ से ऊपर होगा। चार करोड़ लोग बिहार के बाहर हैं, पैदल आ रहे हैं, और उनचालीस सांसद भारतीय जनता पार्टी का गायब है।
हम जनता ने, बिहार की जनता, देश की जनता ने इन्हें समर्थन दिया, सरकार बनाने में जनादेश दिया, तो इन्होंने गरीबों को 1100 किलोमीटर और 2200 किलोमीटर पैदल चलवा दिया। हमें लगता है कि अगर ये फुल मेजोरिटी में अगर आ जाए, पूरा समर्थन आ जाए, तो गरीबों को चुन चुन के पूछेंगे कि तुम कितना कमाते हो, नहीं कमाते हो, तो गर्दन काटने वाली सरकार है ये। आप उनका दर्द पूछिए। और बिहार चुनाव में
जी मैं आकाश जी, आकाश जी मैं वही बात कर रहा हूँ कि जिस तरह से गरीब जो हैं, pravasi majdur हैं, जो इतना परेशान हुए हैं, क्या rjd को इसका फ़ायदा मिलेगा? भले आप वोट की राजनीति नहीं कर रहे हो, अभी वो नहीं दिख रहे हो, लेकिन कहीं ना कहीं फ़ायदा मिलना चाहिए।
मैं उन प्रवासी मजदूरों को मैं भूख मिटा रहा हूँ। हमारी दल उस प्रवासी मजदूर के दर्द को समझ रही है। हमारा दल उन प्रवासी मजदूर को अब बिहार से बाहर जाने नहीं देगा, इसके लिए संघर्ष करेगा। हम लोग प्रवासी मजदूर के दुख दर्द को अगर बांटने का काम करेंगे तो निश्चित रूप से वो प्रवासी मजदूर हमारे साथ ही रहेंगे। अगर आज हम उनको पानी पिला रहे हैं, अगर आज हम उनको अन्न दे रहे हैं, तो उनका दुख दर्द होगा तो कहीं ना कहीं उनमें ताकत आएगा इन जन विरोधी सरकार के खिलाफ आवाज़ उठाने के लिए। और मैं आपको स्पष्ट कर देता हूँ, pravasi majdur हमारे भाई हैं, बिहार के लोग हैं, उनका पीड़ा हमारे नेताओं से नहीं देखा जा रहा। हमारे नेता तेजस्वी प्रसाद यादव भैया और tej pratap yadav भैया दिन रात उनके बीच लगे हैं। कोई नेता है जो pravasi majdur के बीच में गया हो खाना लेकर अपने हाथ से?
जी जी।
कोई भी नेता बता दीजिए आप, कोई नेता नहीं होगा। कोई ऐसा नेता होगा जो कि अपने प्रवासी मजदूरों के लिए आवाज़ उठाया होगा? कोई ऐसा नेता होगा जो अपने प्रवासी मजदूर भाइयों के लिए और व्यापारियों के लिए आर्थिक मदद का मांग किया होगा? लेकिन हमारे दल ने किया। अगर हम जनता के लिए खड़े हैं, जनता के दुख दर्द में खड़े हैं, तो निश्चित रूप से जनता हम लोग के साथ ही खड़ा होगा।
आखिरी सवाल, जिस तरह से लालू प्रसाद यादव जी को गरीबों का मसीहा कहा जाता है, कहा जाता है कि उनके साथ जो दलित पिछड़े शोषित लोग थे वो तमाम लोग उनके साथ जुड़े हुए थे। एक बार फिर वो मौका आया है, ये जो माहौल है उसमें एक बार फिर जो मौका आया है rjd के सामने कि वो लोग आप लोग के साथ जुड़े।
आप पूरे rashtriya janata dal अगर परिवार को आप देखते हैं, पूरे बिहार की चौदह करोड़ आबादी को देखते हैं, तो ये चौदह करोड़ की आबादी इस coronavirus महामारी में सरकार का जो जनता विरोधी नीति और जन विरोधी जो चेहरा है और अमीर युक्त और अमीरों के प्रति समर्पित जो चेहरा है, उसको बिहार की जनता ने देखने का काम किया है। बिहार की जनता अब इनके झूठे वादों से तंग आ गई है। बिहार की जनता अब इनके खोखले वादे और इनके जो घड़ियाली आंसू है, ये जो हाफ पैंट पहन के जो भागने वाले sushil kumar modi जी हैं, जो पटना में बाहर आया भाग गए हैं और अभी coronavirus में सिर्फ बैठ के ट्वीट और रिट्वीट कर रहे हैं, लालू फैमिली का जो बुराई नाप रहे हैं, इनके प्रति अब जनता सड़क पर संघर्ष करने के लिए तैयार है। और मैं आपको बता दूं कि बिहार विधानसभा चुनाव का नतीजा क्या होगा ये मैं अभी आपको नहीं बता सकता, क्योंकि वो चुनाव का वक्त होगा, वो चुनाव का समय होगा। लेकिन वर्तमान की जो परिस्थिति है, हमें तो ये डर है कि कहीं इन नेताओं को घर से निकलना ना मुश्किल हो जाए, क्योंकि बिहार की जनता काफ़ी आक्रोशित है। और बूथ पे जो वोट डालने के लिए जो जब जाएंगे जनता, तो हमें लगता है कि जनता तो बूथ पे वोट डालने के लिए जाएगा, लेकिन जदयू और भाजपा के लोग जनता के सामने वोट मांगने की हैसियत से तो नहीं पहुंच सकते हैं। ये मैं दावे के साथ आपको कह सकता हूं। और आप देख लीजिए ना, है किसी में हिम्मत किसी जदयू और भाजपा के विधायक में जो pravasi majdur को हाथ जोड़कर सम्मानित करने का काम करे? है किसी जदयू और भाजपा या किसी नेता में पावर कि वो अ, मीडिया वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से बाहर निकलकर और pravasi majdur को अपना चप्पल दे पहनने के लिए? ये सरकार जो राशन नहीं पहुंचा पाया, ये सरकार जो पंद्रह सौ रुपये महीना में एक राशन नहीं दे पाया, ये सरकार जो मास्क नहीं पहुंचा पाया, सैनिटाइज़र नहीं पहुंचा पाया, दवा नहीं पहुंचा पाया, ये सरकार पंद्रह लाख का वादा किया था। और ये सरकार से आप उम्मीद रखते हैं कि जनता जो लाठी खाया है पुलिस से, और ये जो हमारे भाई जो ग्यारह सौ किलोमीटर पैदल चलकर आ रहे हैं, रास्ते में मर रहे हैं, coronavirus से मृतक की संख्या से ज़्यादा यहाँ भूखमरी से मरने वालों की संख्या ज़्यादा है। जनता इन्हें माफ़ नहीं करेगी। जनता इनके खिलाफ सड़क पर एक आंदोलन जरूर करेगी और ये आंदोलन बहुत जल्द होगा। ये मैं आपके चैनल मीडिया के माध्यम से मैं आपको बताने का मैं काम कर रहा हूँ।
Rad Network से बात करने के लिए आपका बहुत शुक्रिया आकाश जी।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपके चैनल का।
तो सुना है आपने rjd के छात्र प्रदेश अध्यक्ष akash yadav को, जिनका कहना था कि देश का माहौल जो है वो पूरी तरह से बिगड़ा हुआ है। और बात करें बिहार की तो बिहार के pravasi majdur जो है उबाल पे हैं और उन्हें एक मौका बस मिलने की ज़रूरत है। उसके बाद राज्य में खुद ब खुद एक बड़ा आंदोलन छिड़ जाएगा मौजूदा सरकार के खिलाफ। योगेश चक्रवर्ती, Rad Network.